Welcome back to our YouTube channel story telling with Bani and Poojan और आज हम आपके लिए the holiday नाम की एक रोमांटिक कॉमेडी फ़िल्म की कहानी लेकर आए हैं। ये फ़िल्म 9 फरवरी 2007 को रिलीज़ हुई थी और इसे आईएमडीबी पे 6.9 रेटिंग मिले हैं आउट ऑफ़ 10। इस फ़िल्म को 91 परसेंट ऑडियंस ने लाइक किया है और ये फ़िल्म मेरी एक पर्सनल फेवरेट फ़िल्म है। कहानी की शुरुआत आयरिस नाम की एक लड़की से होती है जो अपने एक तरफा प्यार की कहानी बता रही है। तीन साल तक वो जैस्पर नाम के एक लड़के के साथ रिलेशनशिप में थी, लेकिन ये रिलेशनशिप कुछ खास चला नहीं। आयरिस जहाँ जैस्पर को बहुत प्यार किया करती थी, वहीं दूसरी तरफ़ जैस्पर उसे एक ऑप्शन की तरह ट्रीट किया करता था। जैस्पर ने आयरिस को धोखा दिया और आयरिस को इस बात का पता भी चल गया। लेकिन ये सब होने के बाद भी जैस्पर उसका दोस्त ही बना रहा और वक्त आने पर वो उसका फ़ायदा भी उठाता था। आज क्रिसमस की शाम है और आयरिस के ऑफ़िस में एक पार्टी हो रही है। आयरिस आज भी हमेशा की ही तरह जैस्पर के लिए एक क्रिसमस गिफ्ट लेकर आई है। पहले उसका दिल किया कि वो ये गिफ्ट लेकर सीधा जैस्पर के पास चली जाए, लेकिन अचानक से पता नहीं उसके मन में क्या आया कि उसने वो गिफ्ट वापस अपने ड्रॉर में रख लिया। जैस्पर आयरिस के पास आया और उससे बात करने लगा। उसने बहुत ही नॉर्मल होकर उसे क्रिसमस विश किया, जैसे कि उसे पता ही ना हो कि वो उसे कितना प्यार करती है। आयरिस जैस्पर को देखकर मुस्कुराई और बड़ी ही हिम्मत के साथ उसने उस ड्रॉर से वो गिफ्ट निकाला। जैस्पर भी झूठ मूठ ही अपनी जेबें टटोलने लगा और उसे कहने लगा कि वो उसके लिए गिफ्ट लेकर आया था, लेकिन शायद वो उसे कहीं भूल गया है। आयरिस उसके लिए उसकी पसंदीदा किताब का फ़र्स्ट एडिशन लेकर आई थी। अभी वो दोनों आपस में बात कर ही रहे थे कि तभी पार्टी में एक अनाउंसमेंट होती है। उस अनाउंसमेंट में ये बताया जाता है कि जैस्पर ने सैरा नाम की एक लड़की के साथ सीक्रेटली एंगेजमेंट कर ली है। जहाँ एक तरफ़ सब लोग जैस्पर को इस बात की बधाइयाँ देते हैं, वहीं दूसरी तरफ़ आयरिस की आँखों में आँसू आ जाते हैं। झूठ मूठ की ही सही, लेकिन जैस्पर को पाने की जो उम्मीद उसके मन में थी, वो अब टूट चुकी थी। अपनी आँखों के आंसुओं को छुपाते हुए बड़ी हिम्मत करके आयरिस पार्टी में सबसे बातें करती रहती है। लेकिन पार्टी खत्म होने के बाद जैसे ही वो अपने घर पहुँचती है, वो ज़ोर ज़ोर से रोना शुरू कर देती है। क्रिसमस की छुट्टियाँ हो चुकी थी, इसीलिए उसका ऑफ़िस भी बंद था। इस फ़िल्म में हमें दो कहानियाँ पैरेलल चलती हुई दिखाई जाएँगी और दूसरी कहानी है अमेंडा की। अमेंडा एलए में रहती है और इस वक्त वो अपने बॉयफ्रेंड ईथन पर बहुत ज़्यादा गुस्सा है। अमेंडा को इस बात पर पूरा शक है कि ईथन का उसकी पर्सनल सेक्रेटरी के साथ अफेयर चल रहा है। वो बार बार उसे इस बात के लिए कन्फ्रंट करती है, लेकिन ईथन इस बात से साफ़ इनकार कर देता है। ईथन जब उसके बार बार पूछने पर भी उसे सच नहीं बताता तो वो उसे धक्के मारकर अपने घर से बाहर निकाल देती है। वो ईथन को बहलाती फुसलाती है और उसे ये यकीन दिलाने की कोशिश करती है कि अगर वो उसे अफेयर के बारे में बता देगा तो वो उस पर बिल्कुल गुस्सा नहीं करेगी। ईथन अब अमेंडा की बातों से कन्विंस हो जाता है और वो उसे अपने और अपनी सेक्रेटरी के अफेयर के बारे में बता देता है। अमेंडा ईथन के पास आकर उसके मुँह पर ज़ोर से घूंसा मारती है और उसे घर से बाहर निकालकर खुद अंदर चली जाती है। अमेंडा एक काफ़ी ज़्यादा कामयाब औरत है और वो अपनी खुद की एडवर्टाइजिंग कंपनी चलाती है। काम के दौरान अचानक से उसके मन में कोई आइडिया आता है और वो अपने सबॉर्डिनेट से कहती है कि वो एक ट्रिप के लिए जा रही है।
हालाँकि अमेंडा को घर से बाहर जाना ज़्यादा पसंद नहीं था, लेकिन अब अमेंडा कहती है कि वो हर वो काम करना चाहती है जो उसने आज तक कभी नहीं किया था। वो ना सिर्फ़ घर के बाहर जाना चाहती है, बल्कि ढेर सारी मस्ती करने के साथ साथ खूब सारा मीठा भी खाना चाहती है। अमेंडा जैसे ही घर पहुँचती है, वो कंप्यूटर पर अपने घूमने के लिए जगह देखने लगती है। घूमने के लिए वो ऐसी जगह प्रेफर करती है जहाँ पर कि इंग्लिश बोली जाती हो और इसीलिए वो इंग्लैंड को चुनती है। वो इंग्लैंड के अलग अलग शहरों में रहने के लिए घर देखती है, लेकिन तभी उसे सरी में एक घर काफ़ी ज़्यादा पसंद आता है। इस घर का नाम रोज़ हिल कॉटेज है और ये और किसी का नहीं, बल्कि आयरिस का घर है। अब आयरिस के घर में रहने के लिए अमेंडा उसे एक ऑनलाइन रिक्वेस्ट सेंड करती है, क्योंकि आयरिस अभी एक हार्ट ब्रेक से जूझ रही है, इसीलिए वो भी इंग्लैंड से बाहर जाना चाहती है। इसीलिए जैसे ही उसे अमेंडा की रिक्वेस्ट दिखाई देती है, वो काफ़ी ज़्यादा खुश होती है और वो दोनों ही आपस में बात करना शुरू करते हैं। अमेंडा से बात करने पर आयरिस उसे बताती है कि ये एक हाउस एक्सचेंज साइट है, यानी कि अगर अमेंडा को आयरिस के घर आना है तो आयरिस को भी उसके घर जाना होगा। दोनों को ही इस बात पर कोई ऐतराज़ नहीं होता क्योंकि दोनों को ही थोड़ा सा बदलाव चाहिए। आखिर में अमेंडा आयरिस से ये सवाल करती है कि क्या उसके शहर में कोई मर्द है? आयरिस इसके जवाब में ज़ीरो लिखती है और अमेंडा खुश होकर उसे कहती है कि वो कल ही उसके घर आ रही है। उन दोनों का ही ये ट्रिप दो हफ़्ते का होने वाला है और दोनों ही बिल्कुल अलग शहरों में पहुँच चुकी हैं। आयरिस जैसे ही एलए के लिए अपने प्लेन में बैठती है, उसे जेस्पर का एक टेक्स्ट आता है। आयरिस जैसे ही जेस्पर का मैसेज देखती है, वो उसे ये टेक्स्ट करती है कि चार साल बाद वो किसी ट्रिप पर आई है और वो ये सब सिर्फ़ उसे भुलाने के लिए कर रही है, इसीलिए उसे उसे अकेला छोड़ देना चाहिए। एलए काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत शहर है और जैसे ही आयरिस वहाँ पर पहुँचती है, उसे वहाँ के बीचेस और वहाँ के घर बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं। अमेंडा भी जैसे ही एयरपोर्ट पर पहुँचती है, वो वहाँ से आयरिस के घर तक जाने के लिए एक टैक्सी बुक करती है। लेकिन उस टैक्सी का ड्राइवर उसे एक कब्रिस्तान के बाहर उतार देता है और उसे कहता है कि उसे यहाँ से पैदल ही जाना होगा। अमेंडा अपनी हील्स में अपने भारी बैग को घसीटते हुए आयरिस के घर पहुँच जाती है और पहली ही नज़र में उसे वो घर काफ़ी ज़्यादा पसंद आता है। लेकिन आयरिस जैसे ही अमेंडा के घर पहुँचती है, उसे ऐसा कुछ दिखाई देता है जिसकी उम्मीद उसने शायद सपनों में भी नहीं की थी। अमेंडा का घर बहुत ज़्यादा आलीशान था। वहाँ पर पूल के साथ साथ एक पार्क, एक लाइब्रेरी और एक जिम तक था। अमेंडा इंग्लैंड में अपने वक्त को एंजॉय करने लगती है। वो ड्राइव करके पास के ही एक डिपार्टमेंटल स्टोर में जाती है और वहाँ से काफ़ी ज़्यादा खाने का सामान खरीदती है। वाइन पीते हुए, चॉकलेट खाते हुए वो लाउड म्यूज़िक पर डांस करती है और अपने आप को काफ़ी ज़्यादा आज़ाद महसूस करती है। आयरिस भी अपने वक्त को स्विमिंग करते हुए और किताबों को पढ़ते हुए गुजारती है। वो एले में बिल्कुल नहीं थी और वहाँ पर किसी को भी नहीं जानती थी। लेकिन फिर एक रोज़ माइल्स नाम का एक लड़का अमेंडा के घर आता है। आयरिस जब उससे बात करती है तो उसे ये पता चलता है कि वो और कोई नहीं बल्कि ईथन का दोस्त था, क्योंकि अमेंडा ने ईथन को अपने घर से बाहर निकाल दिया था, इसीलिए उसका कुछ सामान वहाँ पर रह गया था। क्योंकि आयरिस माइल्स को जानती नहीं है, इसीलिए वो उसे कहती है कि वो अपना सामान किसी और दिन आकर ले जा सकता है। आयरिस और अमेंडा ने इस बदलाव को चुन तो लिया है, लेकिन उन्हें इस बदलाव में एडजस्ट होने में थोड़ा वक्त लगता है। दोनों ही उस रोज़ सो नहीं पाती।
अमेंडा ढेर सारी वाइन पीकर सोने की कोशिश ही कर रही थी कि तभी आयरिस के दरवाजे पर एक दस्तक होती है। अमेंडा जैसे ही वो दरवाज़ा खोलती है, वो देखती है कि सामने एक हैंडसम लड़का खड़ा है। वो लड़का अपना नाम ग्राहम बताता है और वो उससे कहता है कि वो आयरिस का भाई है। जब अमेंडा को ये पता चलता है कि वो आयरिस का भाई है तो वो उसे अंदर आने देती है। ग्राहम को ये जानकर काफ़ी ज़्यादा हैरानी होती है कि आयरिस ने अचानक से एलए जाने का फैसला कैसे ले लिया, क्योंकि अमेंडा की ही तरह आयरिस को भी घूमना फिरना बिल्कुल पसंद नहीं था। बातों ही बातों में अमेंडा उसे बताती है कि उसका प्लान था तो दो हफ़्ते का, लेकिन अब उसका मन कर रहा है कि वो कल ही वापस चली जाए। ग्रहम अब अमेंडा से कहता है कि बाहर काफ़ी ज़्यादा ठंड पड़ रही है और उसका ड्राइव करने का बिल्कुल भी मन नहीं है, तो अगर उसकी इजाज़त हो तो आज रात वो यहीं पर रुकना चाहेगा। अमेंडा इस बात के लिए हामी भर देती है और दोनों साथ में ब्रांडी पीना शुरू करते हैं। अचानक से वो दोनों एक दूसरे को किस करने लगते हैं और पहली ही मुलाकात में उनके बीच सेक्स हो जाता है। अगली सुबह दोनों जब एक दूसरे को देखते हैं तो उन्हें काफ़ी ज़्यादा ऑकवर्ड फील होता है। लेकिन इससे पहले कि अमेंडा उससे बात करती है, उसके फ़ोन पर सोफी नाम की एक लड़की का कॉल आता है। उस कॉल को उठाने के लिए ग्राहम घर के बाहर चला जाता है और अमेंडा को ये लगता है कि शायद वो उसकी कोई एक्स है। अमेंडा यूँ तो ग्राहम को रोकना चाहती थी, लेकिन इसके बाद वो उसे रोकने की कोशिश नहीं करती। ग्राहम वहाँ से निकलने से पहले अमेंडा से कहता है कि वैसे तो आज की उसकी फ़्लाइट है, लेकिन अगर वो चाहे तो आज शाम पास के पब में उसके साथ डिनर कर सकती है। दूसरी तरफ़ आयरिस भी अमेंडा के घर पर काफ़ी खुश है, लेकिन एक रोज़ उसे जैस्पर की कॉल आती है। आयरिस को ये लगता है कि शायद जैस्पर को उसकी फ़िक्र हो रही है, लेकिन जैस्पर उसे कहता है कि उसे अपनी बुक के लिए उससे कोई मदद चाहिए और कुछ दिनों में ही वो उसे अपनी बुक के कुछ पेजेस पार्सल कर देगा। आयरिस जो कि कुछ पल पहले बहुत ज़्यादा खुश थी, अब वो उदास हो जाती है और दोबारा से सो जाती है। ग्रैहम जब उस शाम पब में पहुंचता है तो वो यहाँ वहाँ नज़रें दौड़ाता है और अमेंडा को ढूँढने की कोशिश करता है। जब उसे यहाँ वहाँ अमेंडा कहीं भी दिखाई नहीं देती तो वो उदास होकर अपनी कुर्सी पर बैठ जाता है, लेकिन फिर तभी सामने बैठी हुई अमेंडा उसकी तरफ़ मुस्कुराती है। यानी कि अमेंडा ने अपनी फ़्लाइट मिस कर दी थी और अब वो ग्रैहम के साथ अपनी बाकी की छुट्टियाँ मनाने वाली थी। इसी बीच आयरिस की मुलाकात आर्थर नाम के एक इंसान से होती है जो कि रोड पर चुपचाप खड़े हैं। आयरिस जब उन्हें देखती है तो उसे ये समझ में आता है कि शायद वो अपने घर का रास्ता भूल गए हैं। वो गाड़ी से उतरती है और आर्थर को लिफ्ट ऑफ़र करती है। असल में आर्थर अमेंडा के पड़ोसी थे, लेकिन उनकी उम्र इतनी ज़्यादा हो गई थी कि उन्हें अपने घर का एड्रेस कभी-कभी याद नहीं रहता था। आयरिस आर्थर को उनके घर तक लेकर जाती है और वो जैसे ही उनके घर पर पहुंचती है उसे ये पता चलता है कि वो काफ़ी बड़े फिल्म राइटर थे। आयरिस जब उनसे उनके करियर के बारे में पूछती है तो आर्थर उसे बताते हैं कि वो सत्रह साल की उम्र से हॉलीवुड में काम कर रहे हैं और उन्होंने अपने वक्त में काफ़ी ज़्यादा शोहरत कमाई थी। आयरिस अब आर्थर को अपने साथ डिनर पर चलने के लिए कहती है। आर्थर जब आयरिस से उसके बारे में पूछता है तो वो उसे कहता है कि उसे ये जानकर काफ़ी ज़्यादा अजीब लगा कि इतनी खूबसूरत लड़की एक अकेले शहर में क्या कर रही है। आर्थर की ये बात सुनते ही आयरिस रोना शुरू कर देती है और उन्हें जैस्पर के बारे में बताती है।
आर्थर अब आयरिस से कहता है कि फ़िल्मों में दो लड़कियाँ होती हैं, एक लड़की लीड एक्ट्रेस होती है और दूसरी लड़की उसकी सहेली होती है। और तुम अपनी ज़िंदगी की लीड एक्ट्रेस हो, लेकिन पता नहीं क्यों तुम्हें यह गलत फहमी है कि तुम लीड एक्ट्रेस की सहेली हो। अमेंडा और ग्रैहम उस रात पब में काफ़ी ज़्यादा एंजॉय करते हैं। आज भी अमेंडा ग्रैहम से बात कर ही रही होती है कि तभी उसके फ़ोन पर ओलिविया नाम की एक लड़की की कॉल आती है। अमेंडा जो कि ग्रैहम से अच्छे से बात कर रही थी, एक बार फिर से वो खुद को रोक लेती है। ग्रैहम और अमेंडा की काफ़ी ज़्यादा अच्छी दोस्ती हो जाती है और ग्रैहम उसे शहर दिखाने लगता है। उसके बाद एक दिन वो लोग डेट पर जाते हैं। अमेंडा बातों ही बातों में ग्रैहम को बताती है कि जब वो पंद्रह साल की थी तो उसके माता पिता का डिवोर्स हो गया था। उसे हमेशा से ये लगता था कि उसकी दुनिया बिल्कुल परफेक्ट है और जब उसके माता पिता ने उसे ये बताया कि वो दोनों डिवोर्स ले रहे हैं तो उसे ये लगा कि शायद वो लोग मजाक कर रहे हैं। लेकिन फिर उसने दरवाजे की तरफ देखा और उसके पापा का सूटकेस वहाँ पर पड़ा था। उसके पापा ने वो सूटकेस उठाया और वो घर से चले गए और उसके बाद वो कभी भी वापस नहीं आए। उस रात जब वो एक पंद्रह साल की लड़की थी तो वो बहुत ज़्यादा रोई और हैरानी की बात ये थी कि उसके बाद कभी उसकी आंखों में आंसू ही नहीं आए। अब जब कभी वो दुखी होती तो वो रोने की भरपूर कोशिश करती, लेकिन उसकी आंखों से कभी आंसू आते ही नहीं थे। ग्रैहम को अमेंडा की ये बात काफ़ी ज़्यादा अजीब लगती है और वो उसे कहता है कि उसे ये बात जानकर बहुत ज़्यादा हैरानी होगी कि वो बहुत ज़्यादा रोता है। आयरिस और आर्थर की दोस्ती इतनी ज़्यादा पक्की हो जाती है कि वो लोग दोस्तों के साथ एक डिनर अरेंज करते हैं। माइल्स जब ईथन का सामान लेने के लिए दोबारा से अमेंडा के घर वापस आता है तो वो देखता है कि वहाँ पर पार्टी चल रही है। आयरिस अब ईथन को भी इस पार्टी का हिस्सा बना लेती है और वो सब लोग मिलकर काफ़ी ज़्यादा एंजॉय करते हैं। उस रोज़ डिनर के बाद से अमेंडा ग्रैहम से मिली नहीं थी क्योंकि उसे ये लग रहा था कि उसके ज़्यादा पास आना उसके लिए अच्छा नहीं होगा। लेकिन फिर एक रोज़ अचानक से उसके दिमाग में यह ख्याल आता है कि उसे अपने आप को रोकना बंद कर देना चाहिए। तो अब वो तैयार हो जाती है और चुपचाप से ग्रैहम के घर पहुंच जाती है। जब वो ग्रैहम के घर की घंटी बजाती है और ग्रैहम दरवाज़ा खोलता है तो उसके चेहरे पर हवाइयाँ उड़ रही थी। अमेंडा ग्रैहम से बात करती रहती है और अचानक से वो नोटिस करती है कि ग्रैहम ये नहीं चाहता कि वो घर के अंदर आए। उसे अब ये लगने लगता है कि शायद उसने यहाँ आकर कोई गलती कर दी है। अमेंडा अभी वहाँ से जाने ही लगती है कि उसी वक्त दरवाजे पर एक छोटी सी बच्ची आती है। वो छोटी सी बच्ची ग्रैहम को डैडी कहकर बुलाती है और अमेंडा को घर के अंदर ले आती है। अमेंडा अभी शौक से बाहर आने की कोशिश कर ही रही थी कि तभी घर के अंदर उसे एक और बच्ची दिखाई देती है। इन दोनों बच्चियों का नाम सोफी और ओलिविया था। यानी कि जब ग्रैहम अमेंडा के साथ था तो उसे और किसी की नहीं बल्कि अपनी ही बच्चियों की कॉल आ रही थी। अमेंडा अब ग्रैहम पर इस बात को लेकर काफ़ी ज़्यादा गुस्सा करती है। वो उसे कहती है कि उसने उसे अपने बारे में सब कुछ बता दिया, लेकिन उसने अब तक उससे इतनी बड़ी बात छुपाई थी। जब वो उससे उसकी बीवी के बारे में पूछती है तो ग्रैहम उसे बताता है कि दो साल पहले ही उसकी बीवी की मौत हो गई थी। सोफी और ओलिविया अमेंडा को बहुत अच्छे से ट्रीट करती हैं और ग्रैहम को ये देखकर काफ़ी ज़्यादा हैरानी होती है कि पहली बार ऐसा हुआ है कि उन्हें कोई लड़की बहुत ज़्यादा पसंद आई हो। ग्रैहम अब सफाई देते हुए अमेंडा से कहता है कि उसकी ज़िंदगी बहुत ज़्यादा उलझी हुई है।
और इसीलिए उसने ये चाहा कि जब तक वो उसे अच्छे से जान ना ले, वो उसे कुछ भी ना बताए। आयरिस अब आमतौर पर आर्थर के घर आना जाना शुरू कर देती है। जब आयरिस आर्थर के लिए उसके लेटर लेकर आती है तो वहाँ उसे राइटर्स गिल्ड ऑफ अमेरिका का एक लेटर मिलता है। आयरिस जैसे ही आर्थर को वो लेटर देती है, आर्थर उसे उठाकर डस्टबिन में फेंक देता है। वो आयरिस से कहता है कि ये लोग उसे काफ़ी दिनों से परेशान कर रहे हैं। वो आर्थर को किसी तरह का सम्मान देने वाले थे और आर्थर इस चीज़ के लिए बिल्कुल तैयार नहीं था। आर्थर कहता है कि मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी सम्मान के साथ गुजारी है और मैं नहीं चाहता कि मैं वॉकर के साथ चलने वाला ऐसा बुढ़ा बनूं जिसे देखने के लिए सिर्फ तीन चार लोग आए हैं। आयरिस अब आर्थर से कहती है कि ये काफ़ी ज़्यादा बड़ी बात है और उसे वॉकर के बिना ना चलना पड़े इस चीज़ में वो उसकी मदद करेगी। आर्थर आयरिस के इस ऑफर में इंटरेस्ट दिखाता है और वो दोनों ही साथ में एक्सरसाइज करना शुरू करते हैं। आयरिस अब आर्थर का पूरा ध्यान रखती है और कोशिश करती है कि आर्थर कुछ दिनों में चलना शुरू कर दे। आयरिस और माइल्स एक स्टोर में शॉपिंग करने के लिए जाते हैं। तभी वहां पर माइल्स अपनी गर्लफ्रेंड को किसी और लड़के के साथ देख लेता है। माइल्स की गर्लफ्रेंड के अकॉर्डिंग इस वक्त उसे मैक्सिको में शूटिंग पर होना था, लेकिन उसने उससे झूठ बोला था और वो उस वक्त एलए में ही थी। माइल्स और आयरिस दोनों ही ये डिसाइड करते हैं कि इस क्रिसमस वो दोनों साथ रहेंगे। वो लोग आर्थर के स्पेशल डे के लिए शॉपिंग करते हैं, लेकिन तभी माइल्स को ये पता चलता है कि मैगी उससे मिलना चाहती है। मैगी जिस जगह पर रहती है वो जगह आर्थर के शो वाली जगह से बहुत ज़्यादा दूर है, इसीलिए अगर माइल्स को मैगी से मिलने जाना है तो उसे आर्थर का शो मिस करना होगा। वहीं दूसरी तरफ ग्राहम और अमांडा जब एक साथ थे तो ग्राहम उसे बताता है कि वो उसे बहुत ज़्यादा प्यार करता है, लेकिन अमांडा जैसे ही ग्राहम को ये बोलते हुए सुनती है तो वो ग्राहम से कहती है कि उसने ये कभी भी एक्सपेक्ट नहीं किया था और ग्राहम इस बात को उसका इनकार समझता है। माइल्स मैगी से मिलने चला जाता है और आयरिस भी अपने घर पर चुपचाप बैठ जाती है। उसी वक्त आयरिस को जैस्पर की कॉल आती है और जैस्पर उसे कहता है कि उसने उसके लिए एक सरप्राइज गिफ्ट भेजा है। आयरिस जब उस गिफ्ट को पिक करने के लिए दरवाजे तक जाती है तो वो देखती है कि जैस्पर वहां पर खड़ा है। जैस्पर आयरिस से उसके प्यार का इजहार करता है और आयरिस को एक वक्त के लिए ये लगता है कि शायद वो उसे प्यार करता है। कुछ वक्त बाद जब उसे होश आता है तो वो उससे पूछती है कि सैरा के साथ उसकी एंगेजमेंट का क्या। जब जैस्पर इस बात का जवाब नहीं दे पाता तो आयरिस को ये समझते हुए देर नहीं लगती कि वो अभी भी उसे इस्तेमाल ही कर रहा है। इस बार वो जैस्पर के हाथों बेवकूफ़ नहीं बनती और उसे भला बुरा सुनाकर घर से धक्के मारकर बाहर निकाल देती है। वो ऐसा कुछ करती है जो शायद उसे बहुत वक्त पहले ही कर देना चाहिए था और ऐसा करने के बाद वो बहुत ज़्यादा खुश महसूस करती है। आयरिस अब एक ब्लैक ड्रेस पहनकर आर्थर के साथ उसके शो के लिए जाती है। आयरिस और आर्थर ट्विनिंग कर रहे हैं और आर्थर जाने से पहले उसे फूलों वाला एक ब्रेसलेट देता है। आर्थर जैसे ही उस शो में पहुंचता है वो काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंट फील करता है। आयरिस मजबूती के साथ आर्थर का हाथ पकड़ती है और उसे ऑडियंस की तरफ लेकर जाती है।
आर्थर जैसे ही ये देखता है कि उससे मिलने के लिए बहुत सारे लोग आए हैं तो उसकी आंखों में आंसू आ जाते हैं। वो बिना वॉकर के ना तो सिर्फ स्टेज तक जाता है बल्कि स्टेज पर बनी हुई सीढ़ियों को भी अकेले ही चढ़ता है। आयरिस को इस बात की उम्मीद नहीं थी, लेकिन माइल्स मैगी को छोड़कर उसके पास आया था। वो आयरिस से पूछता है कि अगर न्यू ईयर के लिए उसे इंग्लैंड आना हो तो क्या वो उसके साथ अपना न्यू ईयर मनाएगी। आयरिस बड़े ही प्यार से उसकी तरफ देखती है और उसे किस करती है। अमांडा और ग्राहम दोनों ही ये डिसाइड करते हैं कि वो लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप को एक चांस देंगे। दोनों एक दूसरे को बाय बोलते हैं और अमांडा टैक्सी में बैठकर वहां से एयरपोर्ट के लिए निकल जाती है। टैक्सी में उसे काफ़ी ज़्यादा अजीब महसूस होता है और उसे इस बात पर भरोसा नहीं होता कि उसकी आंखों से इतने सालों के बाद आंसू आ गए थे। अपनी आंखों से निकलते हुए आंसुओं को देखकर वो खुशी से चिल्ला पड़ती है और टैक्सी ड्राइवर को ये लगता है कि शायद वो पागल हो चुकी है। टैक्सी को वहाँ छोड़कर जब अमांडा ग्राहम के पास जाती है तो वो देखती है कि वो फूट फूट कर रो रहा है। वो उसे गले से लगाती है और उसे कहती है कि अभी जाने की कोई भी ज़रूरत नहीं है और वो न्यू ईयर उसके और उसकी बच्चियों के साथ ही मनाना चाहती है। इसके बाद हमें सीधा न्यू ईयर का सीन दिखाया जाता है जहां माइल्स, आयरिस, अमांडा और ग्राहम एक साथ उसकी बच्चियों के साथ न्यू ईयर मना रहे हैं और इसी के साथ हमारी कहानी ख़त्म हो जाती है। आई होप कि आपको ये कहानी पसंद आई हो और मैं उन लोगों को धन्यवाद कहना चाहूँगी जो हमें कमेंट सेक्शन में आजकल बहुत ही कमाल की लव स्टोरीज़ भेज रहे हैं। Thank you so very much guys. आपकी ओपिनियंस और आपके सजेशंस हमारे लिए बहुत ज़्यादा मैटर करते हैं, इसीलिए आप कमेंट सेक्शन में हमारे लिए ऐसे ही लिखते रहिए। Thank you and stay tuned.